हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my another video. जी मैं हूँ Fatima Zohair, एक नई वीडियो के साथ, बहुत ही इंफॉर्मेशन वाली जो कि बहुत ज़रूरी है हर लड़की के लिए। जी वो क्या है, हम लोग हर चीज़ की बात करते हैं makeup की जी, लैशेज़ हो गई, ब्लश ऑन्स हो गए, फाउंडेशंस हो गई, लिपस्टिक्स हो गई, हर चीज़ हमें चाहिए। पर जी हमारी स्किन को भी कुछ चाहिए जो कि है skincare. हम जी अपनी स्किन को इतना फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं बेचारी को कि वो कुछ कहती भी नहीं हमसे और हम उसकी सुनते भी नहीं। अच्छा, फिर जब हमें सडन रिएक्शंस नज़र आ रहे होते हैं तो फिर हम कहते हैं ओहो ये तो मौसम चेंज हो रहा है ठीक हो जाएगा, ओहो ये तो सर्दियाँ आ गई हैं ठीक हो जाएगा, गर्मियों में मेरी स्किन अच्छी होती है, गर्मियों में मेरी स्किन गर्मियों में अच्छी होती है, सर्दियों में मेरी स्किन बुरी हो जाती है। ठीक है, ऐसे तो नहीं होता। स्किन जी हमारे ऊपर है, हम इंसान हैं, स्किन भी तो इंसान ही हुई ना फिर। <laughs> अच्छा जी, जो मेन मैं बात कर रही हूँ वो है जी हमने अपनी स्किन को प्रोटेक्ट किस तरह करना है। अच्छा जी, हमने अपनी स्किन को जी मुंह भी धो लिया जी, मॉइस्चराइज़र भी लगा लिया जी, सीरम्स भी लगा लिए, ऑयल भी लगा लिए, हर वो चीज़ हमने ले ली जो कि हमारी स्किन को रिपेयर करती है। ठीक है, मतलब हमारी स्किन ख़राब हुई हुई है उसको हम रिपेयर करने के लिए सब कुछ लगाते हैं, लेकिन जी अपनी स्किन को रिपेयर होने से ही बचा लें। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है वो हम क्यों नहीं यूज़ करते, वो है जी sunscreen या sunblock. ये दो चीज़ें होती हैं, ठीक है, sunscreen होती है या sunblock होता है। अच्छा, जो sunblock और sunscreen में जो फ़र्क है वो जी मैं आपको बताऊंगी बाद में। सबसे पहले आ जाते हैं जी सन के जो यूवी ए रेज और यूवी बी रेज होती है, ये दो रेजेस होती हैं, यूवी ए और यूवी बी। अच्छा जी, जो यूवी ए होती है वो थोड़ी सी कम डेंजरस होती है, लेकिन जो यूवी बी होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा डेंजरस होती है। अच्छा जी, अब आपको मैं बताती हूँ इन दोनों के बारे में डिफरेंस। अच्छा, अब जो होता है यूवी ए, यूवी ए आप कहेंगे जी इससे क्या होता है, इससे ये होता है जी कि आपकी पिगमेंटेशन फेस पे, पिगमेंटेशन, फ्रैकल्स, पिगमेंटेशन वो होती है जो आपके थोड़े से छाइयाँ जिनको कहते हैं, ठीक है, फ्रैकल्स वो होते हैं जो आपके फेस पे, हर पूरे फेस पे लिटिल लिटिल डॉट्स और इस तरह की पिगमेंटेशन टाइप्स और सब कुछ मिक्स, वो फ्रैकल्स पड़ जाते हैं, ठीक है। और फिर तीसरा यूवी ए रेज जो करती है वो करती है आपको टैन, शदीद किस्म का, लाइक लिटरली आपने अगर वॉच पहनी होती है और आप बाहर से आते हैं तो आपका वो वॉच का ही हिस्सा सिर्फ सही अपने कलर का होता है, बगैर जो आपकी स्किन है वो इतनी टैन हो गई होती है कि आप हैरान होते हैं ये मेरे साथ क्या बनी, ये क्या हुआ है, ओ my God इतना सन था। वो आपको बाद में रियलाइज होता है। तो आप सोचें आपकी ओवरऑल उसने बॉडी को या स्किन को डैमेज किया है, सो आपको बाद में पता चलता है कि ये मेरे साथ क्या हुआ है। और फिर इसको जाते जाते वही फिर हम रिपेयरिंग बटर्स ले लेंगे, स्क्रब्स ले लेंगे, हर चीज़ ले लेंगे, पर मेन हम अपनी स्किन को रिपेयर होने से बचाते ही नहीं है कि हम इसको इसके लिए कुछ इन्वेस्ट करें। अच्छा जी, फिर बात आ जाती है यूवी ए बी की।
जो ये रेज़ है ये जी बहुत डेंजरस है, ये इतनी डेंजरस हो जाती है जिस तरह आपकी स्किन जल जाती है लिटरली, ठीक है। अक्सर आपने देखा होगा, मैंने जिनको देखा है वो है कि अक्सर जब लेबर होती है या मेड्स होती हैं, अक्सर उनके फेस पे ऐसे रेडनेस हुई होती है जिस तरह वो बहुत ज़्यादा ब्लश ऑन रेड कलर का उन्होंने लगाया होता है, या वो ज़रा सा भी धूप में जाती हैं तो वो ऐसे रेड हो जाती हैं जैसा पता नहीं क्या हो गया उनको। वो जी यूवीबी उनको इतना रिएक्ट करती है कि उनका स्किन बर्न हो जाती है लिटरली, ठीक है। क्या वो होती है यूवीबी, जिससे आपने बहुत ज़रूरी है आपका बचना। अच्छा जी, अब हम बात करेंगे जी sunblock और sunscreen, इन दोनों में फ़र्क है। अच्छा, मोस्ट ऑफ लोगों को मुझे जहाँ तक अंदाज़ा यही लगता होगा कि जी sunscreen और sunblock है ये सेम चीज़ है, पर इनके नाम डिफरेंट हैं। जिस तरह अब हम आईलाइनर को कह देंगे कोई वो कुछ और नाम ला लो, मतलब कुछ भी, जिस तरह लिप लिप ग्लॉस को कह दिया लिपस्टिक, पर चीज़ तो सेम ही है ना। तो इस तरह लोग समझते हैं कि अच्छा sunscreen और sunblock का मतलब तो सेम ही है, सिर्फ एवं नाम चेंज किए हुए हैं। नहीं जी। अच्छा, इससे होता क्या है, जो sunblock होता है वो जो चीज़ें हमें विटामिन डी चाहिए सन से, वो भी हमारी स्किन में नहीं आने देता, ठीक है। अगर आप मेरी आ, मेरी राय माने तो एक एक अगर नज़र से आप सोचें तो वो ठीक भी है, ठीक है, क्योंकि जी आपके मुंह को <laughs> मेरे मुंह को नहीं चाहिए जी कुछ, क्योंकि जी हम लोग हैं एशियन पीपल, ठीक है। Asian people already tan colour के होते हैं, मतलब वो इतना चिट्टे गोरे हम लोग अंग्रेज़ तो हैं नहीं कि हम कहेंगे जी हमारी स्किन को तो हमें तो सन बाथ लेने के भी लिया किसी ने सन बाथ, अगर तो तुसी लेंदे हो तो बस फिर तो तुसी ना ही लाओ कुछ। लेकिन जी मुझे कोई शौक नहीं है जी अपनी स्किन तबाह कराने की, तो मैं तो sunblock प्रेफर करती हूँ, ठीक है। अब आ जाती है sunscreen की बारी। Sunscreen वो लोग लगाएं जिनको जी सन से कुछ ज़रूरी है लेना, वो लगा लें, मतलब वो sunscreen प्रेफर करेंगे कि जी हमने सन की हर चीज़ को ब्लॉक नहीं करना अपनी स्किन में एंटर होने से, तो हम जी sunscreen लगाएंगे। ये है जी sunblock और sunscreen. कुछ लोग sunscreen लेना पसंद करते हैं कि जी हमें हर चीज़ नहीं ब्लॉक करनी सन की, हमने कुछ अपनी बॉडी के अंदर जाने देना है। और कुछ लोग जी sunblock यूज़ करते हैं क्योंकि जी वो कहते हैं हमने अपने फेस पे तो सिर्फ sunblock लगाना है, तो हम नहीं चाहते हमारे इतने एरिया में सन अपना कोई जलवा दिखाए। मेरे जैसे लोग, मुझे नहीं चाहिए जी अपने मुंह पे कुछ भी, ठीक है। मुझे तो बाजुओं पे भी नहीं चाहिए, हाथों पे भी नहीं चाहिए, पाँव पे भी नहीं चाहिए। बाकी जी कप अब कमर पे जो मर्जी उल्टे करके बैठ जाओ, सर्दियों में तो इस तरह ही बैठते हैं। तो जी मैं हूँ sunblock की। अच्छा जी, अब मैं आपको यहाँ पे आज इसलिए आई हूँ अपना sunblock का रिव्यू देने। मैंने जी ट्राई किया एक और sunblock जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा, लिटरली इतना अफोर्डेबल भी था। और दूसरा सबसे बड़ी बात है, देखें जी ब्रांड्स तो इतने इतने ज़्यादा हैं कि आप जाएं मार्केट में आप प्रेफर करेंगे बेस्ट ब्रांड ले लो, पर जी जो एक मीडियोकर सा बंदा होगा ना वो प्रेफर करेगा कि मुझे अच्छी भी चीज़ मिले और मुझे सस्ती भी मिले, मुझे दोनों चीज़ें एक साथ चाहिए, जो कि आजकल हर ब्रांड ये प्रेफर करता है कि उसकी प्राइस उतनी हो कि हर बंदा ले सके और अच्छा प्रोडक्ट भी हो उसके पास। सो जी मैं आपको डिसार का ये रिकमेंड करूँगी।
Sunblock जो कि एस पी एफ नाइन्टी के साथ है। बहुत कम सन ब्लॉक्स हैं मार्केट में जो कि एस पी एफ नाइन्टी के साथ होते हैं। और इससे ये है कि आप जब इसको लगाते हो, मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ, इस तरह का है। और आप इसको जब लगाते हो तो आपकी स्किन पे एक बहुत ही रखें, अभी इसमें डॉट है ना, बहुत फ्लॉलेस इसका मुझे रिजल्ट लगा है। मतलब अगर आप sunblock लगा रहे हो तो मेरे जैसा बंदा अगर फाउंडेशन नहीं रोज़ प्रेफर करता तो मैं कहती हूँ कि आप तो हैप्पी हो अपने sunblock से, ठीक है। मेरे कहने पे आप एक दफ़ा इसको ज़रूर ट्राई करो। मुझे जहाँ तक लगता है कि कॉम्बिनेशन स्किन के लिए, क्योंकि ये आपकी स्किन को बहुत ऑयली नहीं करता, बहुत ड्राई भी नहीं करता। सो ये एक मीडियम सी आपको ये देखें, सी कितना एक उसने अच्छा मुझे वो कर दिया, एक नाइस और लाइक ग्लोइंग सा फेस कर दिया उसने। फेस पे भी मैंने सिर्फ वो लगाया हुआ और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा उसने, सिर्फ मैंने आंखों पे हल्का सा कंसीलर लगाया, अदरवाइज मुंह पे कुछ भी नहीं लगाया हुआ। सो ये आप देख सकते हैं, कैन यू सी, आपके सामने मैंने लगाया। मैं दूसरे पे भी आपको लगा के दिखाती हूँ। मुझे तो ये जी बहुत अच्छा लगा है। सेकेंडली इसकी प्राइस भी बहुत नाइस है, तो हर बंदा ले सकता है, हर बंदा। ये वो चीज़ नहीं है कि अच्छा जी किसी ने अब ले लिया तो अब दूसरा बंदा सोचे अच्छा जी अब दो महीने सेविंग करके लेंगे, क्योंकि आप हर चीज़ तो नहीं ना एक्सपेंसिव ले सकते हर टाइम। ये देखिए जी, मतलब बहुत अच्छी फिनिशिंग, प्लस एस पी एफ नाइन्टी है, जो कि मैं कहती हूँ बॉम्ब डॉट कॉम बात है इसकी। अच्छा, कुछ लोगों ने मिथ्स बनाई हुई हैं कि जी एस पी एफ नाइन्टी हो या थर्टी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कैसे फ़र्क नहीं पड़ता? मतलब एक प्रोडक्ट आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा है और sunblock या sunscreen के ऊपर सबसे पहले लोग देखते हैं कि ये कितना है एस पी एफ, तो किस तरह नहीं फ़र्क पड़ता, बहुत फ़र्क पड़ता है। थर्टी परसेंट काम करता होगा, fifteen percent, ninety percent at least seventy या सिक्सटी परसेंट तो आपकी स्किन पे काम करेगा ना। सो जी हमेशा ज़्यादा वाला एस पी एफ लें, बेशक न्यूट्रोजेना का लें, जिस मर्जी का लें, पर एस पी एफ नाइन्टी लें, मैं तो आपको यही प्रेफर करूँगी, ठीक है। चलें जी, होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन जितनी मुझे पता थी वो भी मैंने आपको बताई है, होप आपके काम आए। सेकेंडली जी सर्दियाँ हैं, बिल्कुल sunscreen लगाएं, sunblock लगाएं, जो भी आपको पसंद है, पर ज़रूर लगाएं, ठीक है। इसमें से जौन सी मर्जी चीज़, मैं जी sunblock लगाती हूँ, मैं आपको भी रेकमेंड करूँगी आप sunblock लगाएं, क्योंकि हमारे फेस को कुछ सूरज का नहीं चाहिए, मुझे तो नहीं चाहिए। बहुत शुक्रिया, ठीक है जी। अच्छा जी, दूसरा जी किचन में आजकल आप कहेंगे जी बाहर तो इतनी धुंध है, ये sunblock क्या रिव्यू दे रही है। मैं जी sunblock इसलिए दे रही हूँ क्योंकि हीटर्स घर में चल रहे हैं, ठीक है। आग के आगे बैठ के तो आपने मूंगफली खानी है, ठीक है।
चूल्हे को आपने चला के बंद नहीं करना, आपने हाथ सेकने बैठ ठीक है जी। तो हमारे इर्द गिर्द हीट प्रोडक्ट्स फिर भी होते हैं। आपने ये मानना है कि किचन में आपने जब खाना बनाने जाना है, आपने sunblock लगा के जाना है, हीटर के आगे बैठना है, आपका sunblock लगा होना चाहिए। और बाहर भी अगर आप सपोज, जिस तरह आजकल तो चलो फॉगी वेदर है, लेकिन अब आके जब धूप आनी है तो ऑब्वियसली आप बाहर बैठते हो, इंजॉय करते हो, तो sunblock तो मस्ट है। बाजुओं पे, हाथों पे, पाँव पे, गर्दन पे, एवरीवेयर sunblock आपने लगा के जाना है, ठीक है जी। मैं आई थी आपको मोटिवेट करने, होप आप जी मोटिवेट होंगे। फटाफट जाएं और ये लेके आएँ, बहुत नॉर्मल makeup में 500 तक का आ जाता है। और फटाफट जाएं जी, लेके आएँ, यूज़ करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा है कमेंट्स में। और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। अंटिल then जी, अल्लाह हाफिज़।